Gautam Gambhir के Team India के बनते ही नए Head Coach, बड़ा दावा कर गए Gambhir के बचपन के कोच, बोले इन दो खिलाड़ियों को लेकर Gambhir की है अलग सोच। जी हां दोस्तों, Team India के पूर्व दिग्गज बल्लेबाज Gautam Gambhir अब नए Head Coach बन गए हैं। Gambhir अब Rahul Dravid की जगह भारतीय Cricket टीम में मुख्य कोच की जिम्मेदारी को संभालेंगे। BCCI Secretary Jay Shah ने social media के जरिए 9 जुलाई को इस बात का ऐलान किया था। Gambhir को यह जिम्मेदारी मिलने पर उनके बचपन के कोच Sanjay Bharadwaj ने बड़ा दावा किया है। उनका मानना है कि Gambhir खिलाड़ियों का बेस्ट निकालने में उनकी मदद कर सकते हैं। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि Gambhir Team India को टॉप पर लेकर जाएंगे। पीटीआई से बात करते हुए उन्होंने कहा, गौतम में अपने खिलाड़ियों से बेस्ट प्रदर्शन करवाने की योग्यता है। एक बेहतरीन कोच का काम यही होता है। वह अपने खिलाड़ियों को अच्छी तरह जानते हैं और उनका प्रभावी ढंग से उपयोग करके उनसे बेस्ट प्रदर्शन करवा सकते हैं। मुझे लगता है कि एक कोच के तौर पर उनमें भारत को शिखर पर ले जाने की क्षमता है। Sanjay Bharadwaj ने Gambhir के बचपन को याद करते हुए बताया कि कैसे वह 10 साल की उम्र से ही हमेशा जीतने की मानसिकता के साथ खेलते थे। वह कभी हारने के बारे में नहीं सोचते थे। उन्होंने कभी नहीं सोचा कि वह मैच हार सकते हैं। उन्हें कभी संदेह नहीं हुआ। Gambhir के कोच भारद्वाज ने यह भी बताया कि Rohit Sharma की क्षमता को Gambhir ने बहुत पहले ही पहचान लिया था। यहाँ तक कि रोहित के करियर के कठिन दौर में भी Gambhir को उनके ऊपर पूरा भरोसा था। उन्होंने मुझे बहुत पहले बताया था कि Rohit Sharma एक दिन महान खिलाड़ी बनेंगे। यह तब की बात है जब रोहित रन नहीं बना पा रहे थे और उन्हें सपोर्ट की जरूरत थी। रोहित के बारे में उनकी यह टिप्पणी सही साबित हुई। वह Kuldeep Yadav और Navdeep Saini जैसे खिलाड़ियों को चुन सकते हैं, वे उनके प्रोडक्ट हैं। उन्होंने सुनील नरेन के साथ भी अपने मन की बात सुनी। उनका अवलोकन हमेशा अच्छा रहा है। दोस्तों, आपको बता दें कि Gautam Gambhir ने अपने करियर के दौरान Team India को दो वर्ल्ड कप जिताने में अहम रोल अदा किया है। वह साल 2007 के T20 World Cup और साल 2011 के वनडे वर्ल्ड कप फाइनल में भारत के लिए टॉप स्कोरर रहे हैं। Gambhir 27 जुलाई से श्रीलंका दौरे पर भारतीय टीम की कमान संभालेंगे। आपको क्या लगता है, Gautam Gambhir Team India को फिर से नई ऊंचाइयों पर लेकर जाएंगे? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।